नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी इन दिनों पश्चिम बंगाल में अकेले ही चुनाव लड़ना चाहती हैं। ये उनके बयान सामने आते हैं जो इशारा करता है कि पश्चिम बंगाल में वो अपने दम पर चुनाव लड़ सकती हैं और चुनाव जीत भी सकती हैं। वो कहती हैं कि इंडिया गठबंधन से तो मजबूती उतनी ही है, लेकिन अगर Congress पार्टी ये चाहती है कि पश्चिम बंगाल में उनके साथ वो चुनावी मैदान में उतरे, तो वो ये कहती हैं कि नहीं, वो अपने दम पर चुनाव पश्चिम बंगाल का लड़ सकती हैं। एक तरफ पश्चिम बंगाल में अकेले चलने की बात करती हैं, तो वहीं दूसरी तरफ बिहार में हो रहे सियासी घमासान के बीच में Rahul Gandhi का समर्थन करती हुई नजर आती हैं। इसी घमासान के बीच में इंडिया गठबंधन की मजबूती को बताते हुए नीतीश कुमार पर हमला साधती हुई भी देखी जाती हैं। ममता बनर्जी की बात करें, हाल ही में जो bharat jodo nyay yatra जब पश्चिम बंगाल में यहाँ पर मौजूद थी, तो उस दौरान ममता बनर्जी ने bharat jodo nyay yatra का समर्थन किया था। बेशक यहाँ पर चुनाव लड़ने से उन्होंने इनकार कर दिया था किसी और पार्टी के साथ, लेकिन जैसे ही ये यात्रा बिहार में पहुंच जाती है तो नीतीश कुमार पर हमला साधते हुए भी ममता बनर्जी नजर आती हैं। ममता बनर्जी का कहना होता है कि नीतीश कुमार ने जो किया है वो सरासर नाइंसाफी है। नीतीश कुमार ने एक बार साबित कर दिया कि उन पर कोई भी भरोसा नहीं कर सकता है। वो ऐसे व्यक्तिगत रूप में देखे जाते हैं जहां पर अपने फायदे के लिए वो किसी भी पार्टी का इस्तेमाल कर सकते हैं, और इसी बात पर वो यहां पर नीतीश कुमार के खिलाफ उतरती हुई नजर आ रही हैं। लेकिन अब सूत्रों के माध्यम से ये भी कहा जा रहा है कि ममता बनर्जी यहाँ पर नीतीश कुमार से मुलाकात भी कर सकती हैं और यहाँ पर देखा जाए तो नीतीश कुमार को मनाने की कोशिश करेंगी, क्योंकि इंडिया गठबंधन की मजबूती को और भी ज्यादा यहाँ पर दिखाना है तो नीतीश कुमार को मनाना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाएगा। इसलिए Rahul Gandhi का समर्थन करते हुए इंडिया गठबंधन की ताकत को बढ़ाने के लिए ममता बनर्जी हो सकता है कि नीतीश कुमार से मुलाकात करने के लिए बिहार पहुंच जाए। क्या ऐसा हो सकता है? क्या है आपकी राय? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।